सपत लेना तो सरल है पर निभाना ही कठिन है सपत लेना तो सरल है पर निभाना ही कठिन है साधना का पत कठिन है साधना का पत कठिन है सपत लेना तो सरल है पर निभाना ही कठिन है पर निभाना ही कठिन है शलभ बन जलना सरल है प्रेम की जलती शिखा पर स्वयम को तिल तिल जला के स्वयम को तिल तिल जला के दीप बनना ही कठिन है स्वयम को तिल तिल जला के दीप बनना ही कठिन है साधना का पत कठिन है साधना का पत कठिन है सपत लेना तो सरल है पर निभाना ही कठिन है सपत लेना तो सरल है पर निभाना ही कठिन है ठोकरे खाकर नियती की जी रहा मानम युगों से ठोकरे खाकर नियती की जी रहा मानम युगों से है सरल आसु बहाना मुस्कुराना ही कठिन है साधना का पत कठिन है सपत लेना तो सरल है पर निभाना ही कठिन है तप तप अस्या की सहारे इंद्र बनना तो सरल है स्वर्ग का आई स्वर्य पाकर मद भूलाना ही कठिन है स्वर्ग का आई स्वर्य पाकर मद भूलाना ही कठिन है साधना का पत कठिन है साधना का पत कठिन है सपत लेना तो सरल है पर निभाना ही कठिन है इसके मूल लेखक कौन है किसने इसे लिखा है ये मुझे नहीं पता लेकिन ये रचना मुझे इतनी प्रीय है कि मैं उसे शब्दों में बया नहीं कर सकता इतने सुन्दर इनके बोल है शब्द है एक एक जो लाइन है सचमुच बहुत कुछ हमें सीख दे जाती है जैसे कि पहली लाइन अगर हम बात करें सपत लेना तो सरल है हम बात-बात में प्रण ले लेते हैं कि हम ये करके दिखाएंगे वो करके दिखाएंगे हम तुमसे कभी नहीं बात करेंगे लेकिन जब निभाना होता है तो हम निभानी पातें इसलिए जब भी कोई बात आप कहें जब भी कोई वचन आप लें जब भी कोई commitment करें तो बहुत सोच विचार करके आप पहले उसके हर पहलू पर सोचें, समझें और दूरगामी जो उसके प्रभाव हैं उसके हिसाब से, अपने सामर्थ के हिसाब से आप कोई भी प्रण लें तब ही जागर के आप उस प्रण को आगे कायम रख सकते हैं यहाँ पर जो प्रण हैं वो सांसारिक प्रण की बात नहीं है, वो प्रण है कि जैसे हम सादो महात्मा लोग सन्यास के मार्ग पर आगे बढ़ने के लिए घर परिवार सब को छोड़ देते हैं होता है कि हम संसार में आके फिर अटक जाते हैं, एक घर छोड़ते हैं, दूसरे घर में हम आके फस जाते हैं, एक रिस्ता छोड़ते हैं पर हजारों लोगों के रिस्तों में आकर के हम उलच जाते हैं आप देखिए, जितने भी महात्मा जी लोग हैं, सादो संत हैं, तपस्वी अपने आपको कहते हैं, आजकल हजारों की भीड में इस तरह उलजे हैं, कि आप तै नहीं कर सकते कि ये व्यक्ति सच में भीड से बचा हुआ है कि नहीं है, और उनके आचार व्योहार सब कुछ जो कि सब कुछ सेंस कर लेते हैं, कि सामने जो व्यक्ति हमारे है, वो कौन है, कैसा है, उसकी अपनी जो आभा मंडल वो कैसी है, तो जो भी प्रण आप लें, उसको निभाने की कोशिस करें, और अच्छी तरह से सोच विचार करके, आगे कदम बढ़ाएं अपने उस प्रण के रास्ते पर, यहां कहा गया है अगले लाइन में, शलभ बन जलना सरल है, प्रेम की जलती शिखा पर, जो आप देखते हैं, दीपक की जो लॉव होती है, तो लॉव एक हलका सा ट्रेंगल में वो लॉव प्रकाशित होता है, तो जो शिखा है, सबसे उपरी उसके लॉव के बिंदू को कहते हैं, तो जो शलभ होता है, कीट पतंग, कीट पतंग को शलभ कहते हैं, तो उस रूप से, उस सौंदर से, दीपक से, प्रजुलित, उस किरण से, इतना जादे प्रभावित होता है, कि उससे मिलने की ख्वाइश करता है, और बार बार मिलने के प्रयास में, उसी के प्रभाव से दीपक के प्रभाव से वो कीट पतंग जल जाता है तो यहाँ पर एक बात कही गई है कि सलभ बन जलना सरल है प्रेम की जलती शिखा पर मतलब कोई प्रेम में अपने आपको कुर्बान कर दे यह बहुत बड़ी बात नहीं है असली बात क्या है स्वयम को तिल तिल जला के दीप बनना ही कठिन है जो दीपक है ना जिसमें वो प्रकाशित हो रहा है वो लौव उस दीपक के निर्मान की जब प्रक्रिया है तो उसके बारे में आप सोचिए कितना उस मिट्टी को तोड़ा जाता है उसको उसको गुथा जाता है उसको नरम बनाये जाता है फिर चाक पर लगाये जाता है और फिर जाकरके वो दीप का आकार लेता है और फिर उसको आग के जलते हुए भठी में रखा जाता है सोची उस दीपक का एक एक खिस्सा किस तरह से आग में जूलस्ता होगा और मजबूत बनता होगा तो जो इनसान अपने जीवन में स्वयम को मजबूत करना चाहता है उसे संघर्सों से खुब गुजार्ना होगा जब तक हम जीवन में संगर्स का सामना नहीं करते हैं तब तक हम अजबूत नहीं होते हैं जो सब लोग जो सुक सुबधा से संपन जीवन जीते हैं उनके भीतर ये शक्ति सामर्थ नहीं हो पाती तो इसलिए सारी लाइने देखे आगली लाइन में क्या बात करेगे ठोकरे ख ठोकरे खाकर नियति की जी रहा मानम युगों से मानम युगों से है सरल आसु बहाना जब हमको तकलीफ मिलता है हमको कश्ट होता है हमें प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है तो हम रोने लगते हैं यह रोना बहुत कठिन बात नहीं हम सब रोते हैं लेकिन जो मुस्कुरानी की इस्थिति है न वह बहुत दुरलब है बिर्ला लोग होते हैं जो अपने हर परिस्थिति में प्रसन भाव अपने मुखमंडल में अपने अंतरात्मा में कायम रखते हुए जो सामने चुनौतियां है उनका सामना करते तो यहां पर कहा गया है ठोकरे खा कर नियत की जी रहा मानम युगो से है सरल आसू बहाना मुस्कुराना ही कठिन है और आखरी लाइन है तब तपस्या के सहारे इंद्र बनना तो सरल है जब हम संघर्ष करते हैं तपस्या करते हैं और खुब जी तोड मेहनत करते हैं निरंतर लगे रहते हैं अपने लक्ष को पाने में तो हम निश्चित तोर पर सफल हो जाते हैं लेकिन जब सफलता हमको प्राप्त हो जाती है उस समय ये भेजा जो है ठीक ठाक बना रहे अभिमान से हम अपने आपको बचा के रखें गर्व से बचा के रखें ये बहुत दल रखना सहज रखना सामाने रखना ये ये बहुत बड़ी चुनोती है अगर ऐसा किसी के जिंदगी में है तब ही जाके उसकी सफलता उसके जीवन के सौंधरे को उसके जीवन के अलंकरन को और अधिक बढ़ा पाती है तो आदमी सफल होने के बाद कई बार समाज में बह खर्ग का ऐश्वर्य पाके इंदरस्वर्ग का ऐश्वर्य तो पा गय थे लेकिन उनके भीतर का जो मद है न वो कभी उनके जीवन से दूर नहीं हो पाया और इसी वजह से कई बार सफलता पाने बार फिर वीफल हो जाते थे तो यदि जिन्दगी में हम सफल होना चाहते हैं, सफल होते हैं तो इस बात को हमेशा ध्यान रखें कि हमारे जो भीतर अभिमान है, गर्व है, अपने भीतर एक सुप्रियोर्टी कॉंप्लेक्स है, उससे खुद को बचा के रखें और पहले ही की भाती अपने आपको रखें जैसे कि आप संघर्ष के दिनों में लोगों के साथ मिलते हुए, मैशूस होते थे, ऐसी अगर हमारी है, तो हम संसार में भी सफल होते हैं और आध्यात में भी सफल होते हैं, आध्यात में गर्व क्या होता है, बाबा जो कोई है या सन्यासी है या तपस्वी है, अपने आपको इतना महान तपस्वी समझने लगते हैं, लगता है जैसे साक्षात परम ब्रम परमात्मा वही हो धर्ती पे चलते हैं, तो ये जो अभिम हम अन्भिज्य नहीं हैं, हम अच्छी तरह जानते कुन की अवस्ता क्या तो इसलिए व्यक्ति को संघर्ष करते समय लगे रहना चाहिए और इस पूरे रचना का सार यही है कि व्यक्ति को अपने जीवन में चुने हुए लक्षे के तरफ हमेशा बढ़ते रहना चाहिए तो मैं श्रामी राम सेकर इस समय हिमाचल का जो कांगड़ा जिला है उसमें एक बैजनात नाम का जगह है भगवान शिव की नगरी कही जाती है शिव जी का निवास से दिब्द्य इनका सोरूप भगवान पुलिनात का इस सहर में है और जहां हम है वह भगवान शिव का अस यह हमारे कुटिया का परिसर है मंदिर है अंदर भगवान भुलिनात विराजमान है उनके पास थोड़ दिर क्लें में चलेंगे दार्शन करेंगे और फिर आप सबसे विदा होंगे आप सबसे गुजारिश है कि जब भी आप लाइव सेशन का नोटिफिकेशन पाएं जोईन जरूर करें और जो चीजह आपको पसंद आती है वो अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि मेरी जो ये कोशिस है आध्यात्म साधना से जोड़े भिन भिन पहलूं को सरल से सरल शब दो में आप सब तक मैं पहुचानी की कोशिस करूं तो उन्हें भी लाब होगा और हमारे साथ वो जुड़ पाएंगे इसके साथ ही मैं बताना चाता हूँ कि यदि आपके भीतर कोई आध्यात्मिक शंका है किसी तरह का प्रश्न है तो वो हमारे सामने जरूर आप रखें यदि आप रखते हैं तो उसका जो उत्तर है उस उत्तर पर हम विचार करेंगे और हम दोनों कुछ सीखेंगे जो प्रश्न इसलिए किया जाता है कि जो हमारी समझ है जो हमारा चिंतन है जो हमारे भीतर का अज्ञान है दुविधा है वो समाप्त हो सके तो इसी मकसद से प्रश्न होना चाहिए तब भी जाकर के हम प्रश्न के सही लाब से अपने जीवन को प्रभावित कर पाएंगे इसका फायदा उठा पाएंगे आप सबने लाइब सेशन में देखा शेयर करें हमारे फेस्टूप पेज पर इंस्टाग्राम पर और यूटूब चैनल पर भी विजिट करें बहुत सारी चीजें आपको देखने सुनने को इसके अतिरिक्त भी मिलेंगी उमीद करते हैं आपको अच्छा लगा होगा और अपना स्नी फ्रेम हमेशा बनाए रखिए अब है अगर आप हमाद चलाते हैं तो हमें याद करें अभी के लिए पना ही बहुत बुद्धन्यवाद